हमारे पास यहाँ पे टैब है लेआउट का। लेआउट के टैब में कौन-कौन सी चीजें मौजूद हैं? लेआउट के टैब में सबसे पहला ग्रुप है पेज सेटअप का। पेज सेटअप के अंदर हमारे पास सबसे पहले है मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज और कॉलम। ये पेज की बात हो रही है कि पेज का साइज क्या है, पेज की मार्जिन क्या है, ओरिएंटेशन क्या है, कॉलम्स कितने लगे। इनमें से जो Breaks है इसको हम पहले देख चुके हैं, लेकिन अब बारीकी से देखेंगे कि इसका बेसिक मकसद क्या होता है। सबसे पहले है मार्जिन, कि पेज के मार्जिन क्या होते हैं। आप देख रहे हैं कि हमेशा ये यहाँ तक ग्रे होता है आपका। जब भी आप ms word को ओपन करते हैं, न्यू फाइल बनाते हैं, तो इतना हिस्सा यहाँ पे ग्रे होता है, इतना हिस्सा यहाँ पे ग्रे होता है। इसका ये मतलब होता है कि कर्सर आपका हमेशा यहाँ से स्टार्ट होता है, यानी कि आप यहाँ पे नहीं लिख सकते इतने पोर्शन में। यहाँ पे ये समझे एक लाइन लगी हुई है, एक हाशिया लगा हुआ है, मार्जिन लाइन लगी हुई है। आप जैसे अपने रजिस्टर के ऊपर मार्जिन लाइन लगाते हैं, हाशिया लगाते हैं, किस लिए लगाते हैं? ताकि एक आप बाउंड्री बना दें, ताकि आपको पता लगे कि आपने इससे आगे नहीं लिखना और इससे पीछे नहीं लिखना। ठीक हो गया। इसी तरह आपका ऊपर भी एक मार्जिन है कि इतने हिस्से में आप नहीं लिख सकते। यहाँ पे समझे एक यहाँ भी मार्जिन लगा हुआ है और ये एक नीचे भी मार्जिन लगा हुआ है। ठीक है, तो चार किस्म के हमारे पास मार्जिन होते हैं आपके ms word के पेज में। एक को बोला जाता है top margin, top margin, bottom margin, यानी कि ऊपर वाला मार्जिन और नीचे वाला मार्जिन। फिर उसके बाद लेफ्ट मार्जिन और राइट मार्जिन, लेफ्ट मार्जिन और राइट मार्जिन। तो ये चार किस्म के मार्जिन होते हैं। बाय डिफॉल्ट जो होता है मार्जिन, बाय डिफॉल्ट पहले से मार्जिन होता है एक inch, one inch each. One inch each का ये मतलब है कि चारों साइडों से एक एक इंच छोड़ा होता है। यहाँ से भी एक इंच का वक्फा है, लेफ्ट से भी एक इंच का वक्फा है, राइट से भी एक इंच का वक्फा है और नीचे से भी एक इंच का वक्फा है। ठीक हो गया। तो ये चारों साइडों से एक एक इंच का वक्फा छोड़ा जाता है। मार्जिन हमारे पास ये होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि हम एक इंच का ही वक्फा छोड़ें। बाज़ औक़ात हम ऐसा डॉक्यूमेंट बना रहे होते हैं जिसमें मार्जिन हमें थोड़े नैरो चाहिए होते हैं, तंग चाहिए होते हैं। तब हम क्या करेंगे, हम मार्जिन्स में जाएंगे, मार्जिन्स में यहाँ पे चलते हैं। मार्जिन्स के अंदर सबसे पहले हुआ हुआ नॉर्मल। नॉर्मल के अंदर टॉप जो है वन इंच है, बॉटम वन इंच है, लेफ्ट वन इंच है और राइट वन इंच है। ये आप देख सकते हैं आसानी से। उसके बाद यहाँ पे नीचे है मार्जिन नैरो। मार्जिन नैरो का ये मतलब है कि टॉप पे भी 0.5 इंच होगा, लेफ्ट पे भी, बॉटम पे भी, राइट पे भी। तो आप इस पे क्लिक करें नैरो पे। नैरो पे जैसे ही क्लिक किया, आप देख रहे हैं, अब देखें आप थोड़ा सा पीछे आ गए हैं, यहाँ से तंग हो गया। अब आप ज्यादा पेज के ऊपर लिख सकते हैं, ठीक है, यानी कि 0.5 इंच ईच हो गया है। इसी तरह यहाँ पे मॉडरेट है, मॉडरेट के अंदर आप देख सकते हैं टॉप वन इंच है, बॉटम वन इंच है, लेफ्ट 0.75 है, राइट भी 0.75 है। तो यहाँ पे आपको जो मार्जिन पसंद आता है आप उस पर क्लिक करके वो मार्जिन बना सकते हैं। उसके बाद अगर आप अपनी मर्जी से मार्जिन सेट करना चाह रहे हैं तो आपने यहाँ पे लास्ट पे क्लिक करना है कस्टम मार्जिन के ऊपर। कस्टम मार्जिन पे क्लिक करते हैं। कस्टम मार्जिन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास पेज सेटअप का एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जिसके अंदर पहला टैब है मार्जिन्स का।
इसमें है जी top margin, bottom margin, left margin, right margin, ठीक है। हम यहाँ से अपनी मर्जी से भी वैल्यू लिख सकते हैं। मैं कहता हूँ टॉप से टू इंच होना चाहिए तो मैं यहाँ पे टू लिख देता हूँ, और फिर उसके बाद मैं कहता हूँ कि बॉटम से टू इंच होना चाहिए तो मैं बॉटम पे भी टू इंच लिख देता हूँ। इसी तरह लेफ्ट पे मैं कहता हूँ तीन इंच का मार्जिन होना चाहिए और राइट पे कहता हूँ कि चार इंच का मार्जिन होना चाहिए। तो ये मैंने अपनी मर्जी से वैल्यू सेट कर दी, ऊपर से टू इंच, बॉटम से टू इंच, लेफ्ट से थ्री इंच और राइट से चार इंच, ठीक हो गया। और इसके बाद मैंने यहाँ से करना है ओके, ओके किया। अब हम देखते हैं कि हमारी वो सेटिंग हुई जो हम करना चाह रहे थे। ये देखें, ये इस तरीके से आपके कितने छोटे छोटे जो मार्जिन थे वो हो गए हैं, ठीक हो गया। मैंने अपनी मर्जी मर्जी से मार्जिन सेट किए हैं। तो ये देखें कितना छोटा पेज हो गया। ये जितना हिस्सा आपके रूलर के ऊपर ग्रे होता है इसका मतलब है यहाँ यहाँ तक मार्जिन लगी हुई है, ठीक है, यहाँ यहाँ तक मार्जिन लगी हुई है जितना हिस्सा आपके रूलर के ऊपर ग्रे होता है। आप इस मार्जिन को ऐसे भी बढ़ा सकते हैं। ये देखें मार्जिन को मैं बढ़ा रहा हूँ, माउस से आपने इस ग्रे वाले को पकड़ना है और फिर ऐसे मूव करना है। याद रहे कि आपके पास ये जो ये नीचे पॉइंटर है ये है राइट इंडेंट, ये हम पहले भी कर चुके हैं इंडेंटेशन में। आपने यहाँ से नहीं पकड़ना, आपने थोड़ा ऊपर जाना है। जब माउस का पॉइंटर डबल एरो वाले डबल साइडेड एरो बन जाएगा तो आपने यहाँ से इसको पकड़ के ड्रैग करना है लेफ्ट क्लिक दबा के। तो ये देखिए मार्जिन कम हो रहा है, मार्जिन ज्यादा हो रहा है, मार्जिन कम हो रहा है, ठीक है, ये कम हो गया मार्जिन और ये मार्जिन ज्यादा हो गया। इसी तरह आपने लेफ्ट मार्जिन को अगर बढ़ाना या कम करना है तो आपने इन दोनों पॉइंटर्स के दरमियान में माउस रखना है, ठीक है। ये देखें ये आ गया, फिर आप इसको ऐसे पीछे की तरफ मूव करें और आगे की तरफ मूव कर सकते हैं। आपने इन तीनों पॉइंटर्स पे नहीं, इनके दरमियान में रखना है माउस। जब ये डबल साइडेड एरो बन जाएगा उसके बाद आपका लेफ्ट मार्जिन जो होगा वो कम ज्यादा आप कर सकते हैं। इसी तरह टॉप मार्जिन पे आप देखें, यहाँ पे आप लेफ्ट साइड पे देखें एक मार्जिन लगा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ग्रे हुआ हुआ इतना पोर्शन लेफ्ट रूलर के ऊपर, तो ये लगा हुआ टॉप मार्जिन। आप इसको सॉरी लेफ्ट मार्जिन आप इसको कम या ज्यादा कर सकते हैं यहाँ से पकड़ के। इसी तरह बॉटम मार्जिन पे आ जाते हैं नीचे, बॉटम मार्जिन को हम यहाँ से पकड़ के कम या ज्यादा कर सकते हैं। अच्छा, अक्सर मार्जिन यहाँ तक आते हैं, आप देखते हैं कि इतने हिस्से में नहीं लिखा जा रहा, फिर ऑटोमेटिकली वो नेक्स्ट पेज पे लाइंस ट्रांसफर हो जाती है। तो आप इस चीज से बचने के लिए मार्जिन को ज्यादा भी कर सकते हैं ताकि ये देखें ज्यादा लाइंस आ सके यहाँ, तो ये देखें नीचे तक आ गई, ठीक है। तो आप अपनी मर्जी से पेज को एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ से इतना मार्जिन रख लें और ऊपर से यहाँ पूरा कर दें ताकि यहाँ से स्टार्ट हो तो ज्यादा लाइनें आ जाएंगी एक पेज के ऊपर, प्रिंट में आपको ज्यादा आसानी होगी, ठीक है। लेकिन बेहतर तरीका ये नहीं है क्योंकि मार्जिन होनी चाहिए, क्योंकि साथ ही लगा हुआ हो तो अच्छा नहीं लगता पेज। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास मार्जिन के ऊपर मार्जिन लाने के लिए आप रूलर पे डबल क्लिक भी कर सकते हैं। डबल क्लिक आप रूलर पे करेंगे तो देखें पेज सेटअप का हमारे पास ये आ जाएगा डायलॉग बॉक्स।
तो आप यहाँ से भी पेज सेटअप का डायलॉग बॉक्स ला सकते हैं, रूलर पे ऊपर को करके डबल क्लिक करते हैं, ये आ गया। या अगर आप मार्जिन में जाएं तो कस्टम मार्जिन पे जाएंगे तो तब भी हमारे पास ये आ जाएगा डायलॉग बॉक्स पेज सेटअप का। पेज मार्जिन के बाद नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास आ रहा है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन का मतलब ये होता है कि एक पेज किस डायरेक्शन में मौजूद है, या तो वो पोर्ट्रेट होगा, इसका मतलब बिल्कुल सीध में, ठीक है, या एक लैंडस्केप होगा। अब देखते हैं दोनों में फर्क क्या है। बाय डिफॉल्ट पहले से पोर्ट्रेट हुआ हुआ है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट पोर्ट्रेट है। हम लैंडस्केप करते हैं तो आप देख रहे हैं पेज चौड़ाई में आ गया। आप एक पेज पे दो तरीकों से लिख सकते हैं ना, या उस पेज को इस तरह से अपसाइड डाउन करके लिख लें या बिल्कुल सीधा सीधा लिख लें, जैसे यूनिवर्सिटीज की शीट्स होती हैं, ठीक है। ओरिएंटेशन पोर्ट्रेट का मतलब है सीधा पेज, और जब हम इसको लैंडस्केप करेंगे तो पेज ऐसे हो जाएगा। तो आप दोनों तरीकों से एक पेज पे लिख सकते हैं। तो दो किस्म की ओरिएंटेशन होती है, ये आपने याद रखना है, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप।
इसमें भी यानी जो टॉप मार्जिन और लेफ्ट राइट मार्जिन है आगे पीछे कर सकते।
जी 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 बिल्कुल कर सकते हैं। ये बस पे, उस पेज की डायरेक्शन चेंज हुई है। अगर आप एक रजिस्टर का पेज लें ना, फाड़ें उसको, आप उस पेज को ऐसे घुमा के भी लिख सकते हैं और यानी चौड़ाई वाले हिस्से में भी लिख सकते हैं और लंबाई वाली तरह भी लिख सकते हैं। तो दो ऑप्शंस आपके पास होती हैं आम पेज के ऊपर। मैं इसका मार्जिन जो है राइट वाला वो बढ़ा दिया, या कस्टम मार्जिन में चले आप, इसका लेफ्ट मार्जिन जो है वो बिल्कुल कम हुआ हुआ है, आप इसको टू इंच कर दें तो ये देखें यहाँ पे आ गया लेफ्ट मार्जिन, यहाँ पे राइट टॉप, वो तो वही उसी तरीके से होगा। पेज साइज कौन सा होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि पेज कौन से पेज पे आपने काम करना है। पेज साइजेस आप लिख लें कि बाय डिफॉल्ट पहले से जो पेज साइज होता है वो होता है हमारे पास बेटा लेटर, लेटर पेज साइज हमारे पास पहले से MS Word में लगा, ठीक है। और ऑफिशियल जो पेज साइज है, यानी कि जिस पे हम काम करते हैं अपने ऑफिसेज में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, वो हमारे पास होता है ए फोर का पेज। और फोटोकॉपी वाले के पास जो पेज होता है वो होता है लीगल। ये आप नोट कर लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चीजें हैं, क्योंकि अक्सर ये होता है कि आपसे कुछ इंटरव्यूज में पूछा जाता है कि पहले से MS Word में कौन सा पेज लगा होता है, तो आप गलती से कह देते हैं ए फोर, क्योंकि हम ए फोर पे काम करते हैं अक्सर, लेकिन हकीकत यह है कि बाय डिफॉल्ट लेटर लगा होता है, ठीक है। आप यहाँ पे साइज में जाएं, ठीक है, सबसे पहला जो पेज है ये क्या है, लेटर, ये बाय डिफॉल्ट यही लगा होता है MS Word के अंदर सबसे ऊपर, ठीक है। मैंने इसकी सेटिंग चेंज करके ए फोर किया हुआ है, लेकिन पहले से लेटर ही लगा होता है। अब लेटर पेज जो है इसकी उसने डायमेंशन लिख दी है कि साढ़े आठ इंच इसकी चौड़ाई होती है और ग्यारह इंच इसकी लंबाई होती है, साढ़े आठ बाय ग्यारह, साढ़े आठ बाय ग्यारह, साढ़े आठ बाय ग्यारह इंच इसकी होती है लंबाई और चौड़ाई। ये आपने याद करनी है ये चीजें इन तीनों पेजेस की, चाहे बाकी पेजेस की ना करें। तो साढ़े आठ इंच ये चौड़ा होता है पेज लेटर, और ग्यारह इंच जो होता है ये लंबा होता है, यानी कि हाइट होती है इसकी, ठीक है। इसी तरह ए फोर की हम साइज की हाइट और वो देख लेते हैं, eight point two seven, eleven point six nine, eight point two seven, eight point two seven into eleven point six nine, और ये भी इंच की बात हो रही है, ठीक है, इंचेस की बात हो रही है यहाँ पे। और हमारे पास लीगल जो बड़ा वाला पेज होता है, सबसे यहाँ पे जो बड़ा हम यूज करते हैं वो लीगल होता है, ठीक है, जो आम फोटोकॉपी की इस्तेमाल हो रहा था एट पॉइंट फाइव इंटू फोर्टीन, तो ये होता है जी eight point five into fourteen inches, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ से इसकी लंबाई सबसे ज्यादा है, ये चौदह इंच का है, बाकी ग्यारह ग्यारह इंच के होते हैं, ठीक है बेटा। तो ये हमारे पास पेज साइजेस हैं, ये आपने याद रखने हैं। एटलीस्ट इन तीन पेजेस की डायमेंशंस आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे साइजेस के अंदर और कितने कितने साइज मौजूद हैं। लेटर है, लीगल है, एग्जेक्टिव है। एग्जेक्टिव में आप देख सकते हैं कि seven point two five into ten inches है, ठीक है। स्टेटमेंट है, ये काफी छोटा पेज है। इसी तरह फोर बाय सिक्स इंच, ये काफी छोटा पेज है। आप इन सारे पेजेस को देखें, कुछ काफी बड़े हैं, कुछ बहुत ही छोटे हैं। एनवेलप है, ठीक है, तो आप इनमें से कोई भी चीज सिलेक्ट कर सकते हैं।
सर जो स्टाम्प पेपर के ऊपर प्रिंट करते हैं उसमें कौन सा पेज यूज़ होता है?
लीगली होता है वो काफी बड़ा पेज हो, तो हम उसको स्केल से वैसे नाप के देख सकते हैं कि स्टाम्प पेपर पे कौन सा हुआ होता है, ठीक है। आप उसको अपने रूलर से नाप लें। जैसे कि यहाँ पे मोर साइजेस की ऑप्शन मौजूद है, मोर पेपर साइजेस, इस पे आपने क्लिक किया। मोर पेपर साइजेस में जब आप आएंगे तो आप अपनी मर्जी से भी यहाँ पे चौड़ाई और लंबाई उसकी दे सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बात की है, बात की कि स्टैम्प पेपर जो होता है, स्टाम्प पेपर जिसको हम बोलते हैं, उसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है, फिलहाल मेरे माइंड में नहीं है, तो हम उसको स्केल से नापेंगे। फिर हम उसकी अगर चौड़ाई जो होगी वो आठ इंच होगी तो हम यहाँ पे खुद से लिखेंगे आठ, और चौड़ाई अगर उसकी चौदह या पंद्रह होगी तो यहाँ पे खुद से पंद्रह लिखेंगे, तो वही साइज बन जाएगा बिल्कुल जो हमारा स्टैम्प पेपर या स्टाम्प पेपर होगा। तो अपनी मर्जी से भी हम साइज दे सकते हैं यहाँ। और उसके बाद इसको हमने कर दिया यहाँ से ओके, तो वो वाला पेज लग जाएगा। यहाँ पे अपनी मर्जी से भी पेज साइज दिया जा सकता है। आप साइज में जाएं, साइज में जाएंगे, उसके बाद मोर पेपर साइजेस में जाएंगे। मोर पेपर साइजेस में जब जाएंगे तो यहाँ पे वो दो चीजें हमसे पूछ रहा होता है, विड्थ और हाइट, यानी कि चौड़ाई और लंबाई। हम अपनी मर्जी से भी दे सकते हैं। हम चाहते हैं कि ऐसे पेज पे हम काम करें जिसकी चौदह इंच चौड़ाई हो और सोलह इंच इसकी लंबाई हो। मैंने अपनी मर्जी से ये दोनों चीजें दे दी हैं, दोनों डायमेंशंस दे दी, और फिर मैं यहाँ से कर देता हूँ ओके, तो वैसा पेज ऑटोमेटिकली बन जाएगा। फिर मैं प्रिंट कर लूंगा उसके ऊपर, ठीक है। हमेशा आप उस पेज पे काम करते हैं जो पेज आपके प्रिंटर पे लगा होता है, ठीक है। जाहिर बात है क्योंकि हमने प्रिंट लेना होता है तो हम उसी के हिसाब से काम करेंगे ना। पेपर साइज में मैंने आपको बताया था कि यहाँ से भी पेपर साइज आ रहा है कि ए फोर हम काम करते हैं ए फोर पे, लेकिन पहले से कौन सा लगा होता है, लेटर लगा होता है। तो आप ए फोर में जाएं, ए फोर में जाके इसको आप यहाँ से सेट एज डिफॉल्ट कर दें, यानी कि अगली बार जब आप खोलेंगे ms word तो ऑटोमेटिकली ए फोर पेपर लगाओ। बाज़ औक़ात ऐसा होता है हम गलती से जब भी ms word ओपन करते हैं तो वहां पे लेटर साइज लगा होता है, हम उसी पे काम करना शुरू कर देते हैं, फिर हमें बाद में याद आता है यार हमारे पास तो ए फोर पेपर साइज है, तो फिर आपकी सारी सेटिंग सीवी की या डॉक्यूमेंट की खराब हो जाती है। तो हमेशा सीवी बनाते हुए सबसे पहले पेपर साइज ए फोर आपने चुनना है, और अगर आप भूल जाएंगे तो आप यहाँ से उसको डिफॉल्ट कर लें, यहाँ से ए फोर सेलेक्ट करें और उसको यहाँ से सेट एज डिफॉल्ट कर दें, यानी कि अगली बार जब आप ms word को ओपन करेंगे बंद करके तब भी ए फोर ही लगा होगा, लेटर नहीं लगा होगा, लेटर चेंज हो जाए। सेट एज डिफॉल्ट मैं कर रहा हूँ, ठीक है। वो कह रहा है कि जो नॉर्मल टेम्पलेट होगा उसमें भी ये लगा होगा, मैं कहूँगा ओके। तो अब ए फोर ही लगा होगा इसमें साइज जब भी मैं इसको ओपन करूंगा ms word को। Columns क्या होते हैं हम उनको अब बारीकी से देखते हैं। मैं यहाँ पे ये चीजें मिटा रहा हूँ। पहले से जो भी काम हो रहा होता है ms word के अंदर वो एक कॉलम में हो रहा होता है। बाय डिफॉल्ट पहले से जो काम हो रहा होता है ms word में वो एक कॉलम पे हो रहा होता है, ये पूरा एक कॉलम के अंदर काम होता है। अगर मैं Columns में जाऊं और यहाँ से कर दूं टू Columns, Columns में जाके यहाँ से कर दूं टू Columns, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इस पेज में दो कॉलम बन गए, एक ये और एक ये। आपने अक्सर इंग्लिश न्यूज़पेपर देखे होंगे, उसके अंदर इस तरह से लिखा होता है ना, काफी सारे अखबार में Columns बने होते हैं, एक कॉलम में नहीं लिखा होता। इसी तरह आप Columns में जाके थ्री कर दें तो तीन कॉलम बन जाएंगे, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे एक लेफ्ट कर देंगे तो ये एक कॉलम बड़ा हो जाएगा, एक कॉलम छोटा हो जाएगा। इस तरह राइट कर देंगे तो राइट साइड पे एक छोटा कॉलम हो जाएगा और लेफ्ट साइड पे बड़ा हो जाएगा। तो वन कॉलम पहले से होता है, आप दो भी कर सकते हैं, आप तीन भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी होती है, ठीक है बेटा। बात क्लियर हो रही है कि Columns क्या होते हैं? इतना हिस्सा लिखा हुआ है, ठीक है। मैं फिर एंटर दबाता हूँ, फिर मैं नीचे कोई टाइपिंग करता हूँ, ठीक है। अब आप देख रहे हैं जब यहाँ पे खत्म हुआ एक कॉलम तो ऑटोमेटिकली आपका कर्सर दूसरे कॉलम में आ जाएगा, यानी कि पहले एक कॉलम खत्म होगा फिर उसके बाद आप सेकंड कॉलम के अंदर आते हैं। इसी तरह आप तीन कॉलम कर सकते हैं, चार कॉलम कर सकते हैं, और भी कॉलम की डिफरेंट सेटिंग्स होती हैं। हम Columns में चलते हैं, मोर Columns, यहाँ पे है मोर Columns, मोर Columns में चलते हैं। मोर Columns के अंदर यहाँ पे तो वही ऑप्शन है सबसे ऊपर, वन कॉलम, टू, थ्री, लेफ्ट या राइट। यहाँ पे आप अपनी मर्जी से कॉलम बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखें चौदह Columns तक आ रहा है, हम फोर्टीन Columns तक यहाँ पे कर सकते हैं, चौदह Columns यहाँ से आ जाएंगे। तो कम से कम एक कॉलम है और यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा चौदह Columns हमारे पास मौजूद हैं। तो आपकी जो रिक्वायरमेंट है आप वो रिक्वायरमेंट जो है वो कर सकते हैं कि एक कॉलम की कितनी चौड़ाई है, आप इसको कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। आपने इसको कम किया और इसको ज्यादा किया। कम ज्यादा से मुराद क्या है, मैं आपको यहाँ से करके दिखा देता हूँ कि जब आपके यहाँ पे दो हमने कॉलम बनाए हैं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दोनों के लिए मुख्तलिफ मार्जिन बन गए हैं।
तो आप इस कॉलम को कम करना चाह रहे हैं तो यहाँ से पकड़ के इसकी चौड़ाई कम कर दें, ठीक है। इसको बढ़ाना चाह रहे हैं ऐसे बढ़ा दें, यहाँ से बढ़ा दें, ठीक है। तो आप दोनों के एडजस्टमेंट जो साइजेस हैं वो कम ज़्यादा कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। तो ये कॉलम की विड्थ होती है, यानी कि कॉलम की चौड़ाई। फिर कॉलम में वापस चलते हैं, मोर कॉलम्स में जाते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक ऑप्शन मौजूद है जो कि है लाइन बिटवीन। लाइन बिटवीन का ये मतलब होता है कि दो कॉलम्स या तीन कॉलम्स के दरमियान में एक लाइन लग जाएगी। आपने लाइन बिटवीन पे टिक किया यानी कि चेक किया और इस पे कर दिया ओके, ओके पे क्लिक किया तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे बीच में क्या लग गई है, एक लाइन लग गई है, बीच में एक लाइन आ गई है। तो आप दो कॉलम्स के दरमियान में एक लाइन भी लगा सकते हैं। अच्छा, आमतौर पे क्या होता है जब आप लाइन बिटवीन कर देते हैं, जैसे कि मैंने अभी भी लाइन बिटवीन किया हुआ है और सिर्फ एक साइड लिखी है कॉलम की, तो यहाँ पे लाइन नहीं आ रही। आप समझते हैं लाइन लगी नहीं, यानी कि मैंने उसको चेक किया तो देखिए लाइन नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि अभी तक मैंने दूसरा कॉलम नहीं लिखा। जैसे ही मैं दूसरा कॉलम भी लिखूंगा तो देखें ऑटोमेटिकली बीच में लाइन आ जाएगी। तो ये था दो कॉलम्स के दरमियान में लाइन आप कैसे लगा सकते हैं। हमने चाहे एक पेज पे दो कॉलम लगाए हैं, हर पेज पे आप दो दो कॉलम लगे हो। जैसे कि मैं यहाँ से किसी भी पेज पे अगर थ्री कॉलम कर देता हूँ तो पूरे डॉक्यूमेंट में जितने पेजेस हैं उसमें तीन कॉलम हो जाएंगे। इसी तरह अगर मैं वन कॉलम करता हूँ तो जितने भी पेजेस हैं उस पे वन कॉलम हो जाएगा, यानी कि ये सारे पेजेस पे एक साथ होता है। ठीक हो गया। तो इस चीज से भी बचने के लिए हम देख लेते हैं, यानी कि अगर हम चाह रहे हैं कि एक पेज पे तीन कॉलम हो, दूसरे पेज पे दो कॉलम हो, फिर तीसरे पेज पे एक कॉलम हो, तो हम कैसे कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल बात यह है कि हम सेकंड पेज पे भी जाके अगर वन कॉलम करते हैं तो सारे पेजेस पे वन कॉलम हो रहा है। किसी पेज पे भी जाके टू कॉलम करते हैं तो सारे पेजेस पे टू कॉलम हो रहा है। तो इसका मतलब है लिंक हमें तोड़ना पड़ेगा, ब्रेक्स का हमें इस्तेमाल यहाँ पे भी करना पड़ेगा। वो कैसे करते हैं उसको हम देख लेते हैं फिलहाल। जी, मैं पेज का साइज यहाँ से ए फोर और इसकी मार्जिन दोबारा से वन इंच कर देता हूँ, ठीक है जी। और ओरिएंटेशन इसकी कर देता हूँ पोर्ट्रेट, यानी कि जैसा पहले पेज हमारे पास था। ये ब्रेक्स हम पहले भी कर चुके हैं थोड़ा सा, कि ये ताल्लुक तोड़ने के लिए काम आता है। हेडर फुटर जब हम लगा रहे थे उसके लिए, या बॉर्डर्स हम न्यू लगा रहे थे हर पेज पे डिफरेंट बॉर्डर्स, तब ये इस्तेमाल हो रहा था ब्रेक्स। अब ब्रेक्स में और कौन कौन सी ऑप्शंस मौजूद हैं, सबसे पहले ब्रेक्स पे क्लिक करते हैं। ब्रेक में सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास है Page Break. Page Break जो हमने पहले पढ़ा हुआ है, कंट्रोल एंटर जिसकी शॉर्ट की होती है। तीन किस्म के यहाँ पे Page Break, column break और टेक्स्ट रैप, उनको बारी बारी देखते हैं।
तो Page Break देखते हैं, Page Break क्या होता है हमारे पास। हमने एक पेज लिखा, ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ वन कॉलम। जी मैंने एक यहाँ तक पेज लिखा है। अब मैं चाह रहा हूँ कि नेक्स्ट पेज पे मैं चला जाऊँ, यानी कि मैंने बस इतना ही लिखना है इस पेज। अब मैं चाहता हूँ न्यू पेज आ जाए। बाज़ औक़ात हम करते क्या है, हम एंटर एंटर दबाते रहते हैं, दबाते रहते हैं एंटर, फिर उसके बाद सेकंड पेज आ जाता है। इस चीज से बचने के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे Page Break लगा देना, यानी कि जहां तक आपने काम किया हुआ है यहाँ तक, इस थीम्स तक, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे अपना कर्सर रखना है, उसके बाद ब्रेक्स में जाना है और फिर आपने यहाँ से Page Break पे क्लिक कर देना है। Page Break, Page Break पे जैसे ही क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पेज के स्टार्ट में, बिगिनिंग में आपका कर्सर आ जाएगा। तो ये Page Break था जो हम पहले भी कर चुके हैं। Page Break हम कैसे देख सकते हैं, आपने कंट्रोल शिफ्ट एट दबाना है, कंट्रोल शिफ्ट एट, जिसको हम कंट्रोल स्टेरिक भी बोलते हैं। तो कंट्रोल शिफ्ट एट दबाते हैं तो ये नॉन प्रिंटेबल सिंबल्स विजिबल हो गए। जहाँ पे हमने स्पेस दबाई थी वहाँ डॉट आ गया, जहाँ पे एंटर दबाया था वहाँ ये साइन आ गया, और यहाँ देखें लगा हुआ है Page Break, यहाँ पे नजर आ रहा है Page Break लगा हुआ है। इसको डिलीट करने के लिए आप यहाँ पे कर्सर रखें अपना एंड पे और डिलीट का बटन दबा दें तो ये Page Break डिलीट हो जाएगा। ठीक है, डिलीट का बटन दबाया मैंने, Page Break डिलीट हो गया। तो ये था हमारे पास Page Break.
सर अगर इस इंग्लिश में हम कर्सर रखेंगे तो वो भी नेक्स्ट पेज पे चली जाएगी।
जी बिल्कुल नेक्स्ट पेज पे चली जाएगी। जैसे कि अगर मैं, जी जी वही मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे जैसे मेरा कर्सर है यहाँ पे टू मेक, इससे पहले है मेरा कर्सर, और मैं कंट्रोल दबा के एंटर दबाता हूँ तो देखें वो भी साथ चला गया नेक्स्ट पेज, पैराग्राफ भी साथ मूव कर जाता है नेक्स्ट पेज के ऊपर।
मतलब अगर हम यहाँ रख।
इसी तरह Page Break के बाद हमारे पास सेकंड है Column Break. ब्रेक्स में चलते हैं, सेकंड हमारे पास है Column Break. Column Break क्या होता है हम उस चीज को देखते हैं। पहले तो कॉलम बना लेते हैं, दो दो कॉलम बना लिए। अच्छा अब ये देखें फर्स्ट कॉलम में मैंने जस्ट इतना ही लिखना है टेक्स्ट, मैंने पूरा कॉलम नहीं लिखना। मैं चाहता हूँ अब सेकंड कॉलम के शुरू में मेरा कर्सर चला जाए। अब मैंने सिर्फ इतना ही लिखना था और फिर मैं चाहता हूँ अब नेक्स्ट कॉलम से स्टार्ट। वैसे हम क्या करते हैं, एंटर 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 दबाते रहते हैं, दबाते रहते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट कॉलम के अंदर आप आ जाते हैं। ठीक है, ऐसा ही होता है ना। लेकिन आप उसके लिए Column Break कर दें। Column Break करने के लिए इस कॉलम के बिल्कुल एंड पे आप जाएं, ब्रेक्स पे क्लिक करें। ब्रेक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉलम है, आप कॉलम पे क्लिक करें तो नेक्स्ट कॉलम पे आप ऑटोमेटिकली चले जाएंगे। बिल्कुल Page Break की तरह है ये कि आप Page Break से नेक्स्ट पेज पे मूव कर जाते हैं और Column Break से अगले कॉलम के अंदर आप चले जाते हैं। चलें दोनों की शॉर्ट की मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि आप आसानी से इन दोनों चीज़ों को यूज कर सकें। Page Break की शॉर्ट की क्या होती है और Column Break की शॉर्ट की क्या होती है। जी Page Break की शॉर्ट की होती है हमारे पास कंट्रोल एंटर, और कॉलम ब्रेक की शॉर्ट की होती है control shift enter. Column break के लिए तो ज़रूरी है कि कॉलम दो लगे होने चाहिए, यानी कि एक से ज़्यादा लगे। फिलहाल यहाँ पे कोई कॉलम हमारे पास नहीं लगा हुआ, तो कॉलम ब्रेक भी बिल्कुल Page Break की तरह काम करेगा। आप नेक्स्ट पेज पे चले जाएं। तो शॉर्ट की का इस्तेमाल कैसे करते हैं मैं आपको वो भी करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप एक पेज पे इतना ही हमने लिखना है, ठीक है। मैं यहाँ से इसको एक ही पेज कर रहा हूँ। आपने इस पेज में इतना ही लिखना था, आप चाह रहे हैं नेक्स्ट पेज आ जाए तो आप बिल्कुल लास्ट में जाके कंट्रोल एंटर दबाएं तो नेक्स्ट पेज पे आप आ जाएंगे, नेक्स्ट पेज पे आपका कर्सर आ जाएगा। अगर आपके पास दो कॉलम्स हैं, दो कॉलम्स थे हमारे पास, और आप चाहते हैं कि पहले कॉलम में आपने इतना ही लिखना है और अब नेक्स्ट कॉलम पे आपका कर्सर चला जाए, तो आप कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाएंगे तो आपका ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पे नेक्स्ट कॉलम के शुरू में आपका कर्सर चला जाएगा। तो ये था page break and column break. जी बेटा, हमने यहाँ से ये कर लिए दो Page Break और कॉलम ब्रेक। उसके बाद है टेक्स्ट रैपिंग। वेब पेजेस पे ये अक्सर इस्तेमाल होती है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ ये किस लिए यहाँ पे इस्तेमाल आप कर सकते हैं किस तरीके से। तो यहाँ पे हम कुछ लिख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं कोई इंसर्ट कर देता हूँ पिक्चर। मैंने कुछ लिखा, कुछ पैराग्राफ्स लिखे और उसके बाद बीच में एक तस्वीर इंसर्ट कर दी। बेसिकली यहाँ पे जो टेक्स्ट रैपिंग है, जो हमारे पास लेआउट ब्रेक्स में टेक्स्ट रैपिंग का ये मतलब होता है कि जो आपकी शेप है वो टेक्स्ट से थोड़ी सी अलग आपको दिखाई दे। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं डॉक्यूमेंट बिल्कुल साथ लिखा हुआ है शेप के, ये देखें, ठीक है। तो थोड़ी सी जो है होगा ना टेक्स्ट वो पीछे पीछे चला जाएगा जब हम ब्रेक्स करके टेक्स्ट रैपिंग पे क्लिक करेंगे। अब आपने फर्क देखा है, वो जो यहाँ डॉक्यूमेंट लिखा हुआ था वो अब ऊपर शिफ्ट हो गया और ये तस्वीर थोड़ी सी अलग आपको दिखाई दे रही है। तो दोनों में ये देखें ये फर्क था, ठीक है, कि तस्वीर जो होती है थोड़ी सी सेपरेट हो जाती है। अब जी मेन चीजों की तरफ चलते हैं। हमारे पास ब्रेक में सेक्शन ब्रेक आ गए। सेक्शन ब्रेक का ये मतलब होता है हम अपने डॉक्यूमेंट को छोटे-छोटे पीसेस में डिवाइड कर देते हैं। पीसेस में डिवाइड करने का मकसद ये होता है कि हर पीस को हम डिफरेंट फॉर्मेट कर सकें, डिफरेंट Page Size लगा सकें, डिफरेंट ओरिएंटेशन लगा सकें, डिफरेंट कॉलम लगा सकें। अभी हमने एक प्रॉब्लम पीछे देखी थी, वो प्रॉब्लम ये थी कि हमारे पास जब भी हमने दो कॉलम लगाए थे तो सारे पेजेस पे दो कॉलम हो रहे थे, और जब हम Page Size चेंज कर रहे थे तो सारे पेजेस का Page Size चेंज हो रहा था, ठीक है। अगर मैं Page Size को यहाँ पे लेटर कर रहा हूँ तो जितने भी पेजेस होंगे, दो या तीन या चार या दस, सब के Page Size लेटर हो जाएंगे। अब आप चाह रहे हैं कि एक पेज आपका लेटर हो, एक पेज लीगल हो, फिर ए फोर हो, फिर उसके बाद एक ऐसा पेज हो जिसकी ओरिएंटेशन लैंडस्केप हो, फिर ऐसा पेज हो जिसके दो कॉलम्स हो, एक पेज हो जिसके तीन कॉलम्स हो। तो ये काम हम कैसे कर सकते हैं कि अपने डॉक्यूमेंट को ब्रेक कर देंगे छोटे-छोटे पीसेस के अंदर। मैं यहाँ पे फिलहाल वन कॉलम कर रहा हूँ। मैंने ये पेज पे इतना हिस्सा लिख लिया, ठीक है, इतना इतना यहाँ यहाँ तक लिख लिया मैंने, ठीक है।
उसके बाद यहाँ के बाद मैंने यहाँ पे एक ब्रेक करना है, मैं ब्रेक्स में जाता हूँ और सेक्शन ब्रेक करता हूँ नेक्स्ट पेज, यानी कि नया पीस जो है वो नए पेज से शुरू हो। अब मैं नेक्स्ट पेज पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ मेरा कर्सर ऑटोमेटिकली आ गया। अब हुआ ये कि आपने ये वाला पीस अलग कर दिया और ये वाला पीस अलग हो गया, ठीक है। आपने उसको ये कहा कि नया पीस जो है वो नए पेज से स्टार्ट हो, इसका यही मतलब था ना, new section on next page, यानी कि नया पीस जो है वो नए पेज से स्टार्ट किया जाए। अब आप कंट्रोल शिफ्ट एट दबाएं, ठीक है, आप देख रहे हैं यहाँ पे सेक्शन ब्रेक लगा हुआ है, ठीक है, पूरा तो यहाँ पे शो नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पे ये जो लाइंस हैं ये हमें ये बता रही हैं कि इस जगह पे सेक्शन ब्रेक लगा हुआ है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर भी। पहला फायदा तो इसका ये होगा हम दोनों पेजेस पे डिफरेंट हेडर और फुटर लगा सकते हैं जो हम पहले देख चुके हैं। दूसरा फायदा हमारे पास ये होगा कि हम इस पेज का साइज डिफरेंट कर सकते हैं और इस पेज का साइज डिफरेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखें मैंने एक पेज साइज लीगल कर दिया और एक ए फोर। अब आपको फर्क नुमाया दिखाई दे रहा होगा कि पहला वाला पेज बड़ा है और दूसरा वाला पेज छोटा है। अब दूसरे पेज पे जाके मैं उसको कर देता हूँ एग्जेक्टिव, तो वो वाला एग्जेक्टिव साइज हो गया, और पहले पेज पे जाके मैं कर देता हूँ ए फोर, तो पहला वाला पेज हो गया ए फोर। अब इसका फायदा ये होता है कि आपका डॉक्यूमेंट पीसेस में डिवाइड हो जाता है, हर सेक्शन डिफरेंट पीस को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा मिटा दूं ताकि फर्स्ट पेज पे मैं दोबारा वापस आ जाऊं, तो मैं इसको यहाँ से थोड़ा सा रिमूव कर रहा हूँ जी। सेक्शन ब्रेक का मतलब होता है, यहाँ पे हमारे पास है ब्रेक। सेक्शन ब्रेक का मतलब है कि आपका नया पीस नए पेज से स्टार्ट हो। उसका फायदा ये होता है कि आपका एक, आप एक पूरा डॉक्यूमेंट बना रहे हैं वो छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड कर दें। हर पीस का आप डिफरेंट पेज साइज लगा सकते हैं, डिफरेंट पेज ओरिएंटेशन लगा सकते हैं, डिफरेंट कॉलम्स लगा सकते हैं। यानी कि अगर मैं चाहता हूँ कि एक पेज पे दो कॉलम हो, अगले पेज पे तीन कॉलम हो, उससे अगले पेज पे चार कॉलम हो, तो आप उनको डिवाइड कर लें, सेक्शन में ब्रेक कर दें। सेक्शन ब्रेक करने के लिए हम क्या करते हैं, हम पहले पेज पे हैं, यहाँ पे हमने इतना हिस्सा लिख लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्रेक्स में चलता हूँ, ब्रेक्स में जाके हम नेक्स्ट पेज पे क्लिक करते हैं, यानी कि नया पीस जो है, नया सेक्शन जो है वो नए पेज से स्टार्ट हो जाए, यानी कि नेक्स्ट पेज से स्टार्ट हो। आपने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक नया पेज बन गया। अब कंट्रोल शिफ्ट एट दबाएं। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज, इसका मतलब है ये पेज अलग हो गया और नेक्स्ट पेज अलग हो गया। अब हम क्या करते हैं, पहले पेज पे चलते हैं और पेज साइज जो है वो लेटर कर देते हैं। तो पहला पेज साइज लेटर हो गया, लेकिन देखिए दूसरे पेज साइज पे इफेक्ट नहीं हुआ। दूसरे पेज पे जाएं और उसको लीगल करते हैं तो दूसरा पेज साइज बड़ा हो गया, पहला वाला छोटा ही है। तो इस तरीके से सेक्शंस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं रैंड की कमांड इस्तेमाल करके कुछ लिख रहा हूँ और मैं यहाँ पे कॉलम्स बना रहा हूँ टू, ठीक है। और इसी तरह यहाँ पे, अच्छा अब एक चीज देखें, पहले पेज पे सिर्फ एक ही कॉलम में काम हो रहा और नेक्स्ट पेज पे दो कॉलम्स बना दिए मैंने। पहले तो नहीं हो रहा था ना, पहले मैं अगर टू कॉलम कर रहा था जितने भी पेजेस थे सब पे टू कॉलम हो रहे थे, लेकिन सेक्शन ब्रेक करने की वजह से पहले पेज पे आप डिफरेंट कॉलम लगा सकते हैं। पहले पेज पे मैं थ्री कॉलम कर देता हूँ, ठीक है, दूसरे पेज पे दो कॉलम हो गए। बात बेटा क्लियर हो रही है सेक्शन ब्रेक क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं? इसके बाद हमारे पास हम डिफरेंट सेक्शंस में अपने पेज को डिवाइड कर देते हैं। अब हम देखते हैं एक और चीज मजीद, ताकि आपको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो जाए इसकी। मैं वन कॉलम ही कर रहा हूँ, ठीक है, इतना हिस्सा लिखा और फिर उसके बाद कंट्रोल एंटर दबा के नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा लिख लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद फिर अच्छा अब देखें मैंने एक दो पेज बनाए हैं, ठीक है, दोनों पेजेस पे लिखा है। यहाँ पे ये पहला पेज है और उसके बाद ये दूसरा पेज है। अब एक चीज हम नोट करते हैं, मैं सेक्शन ब्रेक अब इधर लगाता हूँ सेकंड पेज पे जाके, सेकंड पेज पे जाके सेक्शन ब्रेक लगाता हूँ, पहले पेज पे नहीं लगाता। सेकंड पेज पे गए, ब्रेक्स पे गए, सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज कर दिया, एक नया पेज बन गया, बन गया। उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट एट दबाएं, मैंने सेक्शन ब्रेक लगाया सिर्फ यहाँ पे। अब ये दो पेजेस एक जैसे होंगे क्योंकि ये दो पेजेस एक जैसे हैं, आपने यहाँ सेक्शन ब्रेक किया, यानी कि जितने इनसे पहले वाली पेजेस हैं वो एक जैसे होंगे सारे, और क्योंकि यहाँ पे ब्रेक लगाया तो अगला पेज जो होगा वो डिफरेंट होगा, ठीक है, क्योंकि सेक्शन ब्रेक क्या है, नेक्स्ट पेज, यानी कि नया पेज, नया सेक्शन जो है वो नए पेज से स्टार्ट। तो हमने लगाया है सेकंड पेज के एंड पे, तो इसका मतलब है ये वाला पेज और ये वाला पेज, ये दोनों एक जैसे होंगे और नया वाला सेक्शन जो है वो नए पेज से स्टार्ट होगा। अब ये दो पेज कनेक्ट हैं आपस में, मैं यहाँ पे अगर टू कॉलम कर देता हूँ तो दोनों पेजेस पे टू कॉलम होगा, लेकिन ये वाला पेज सिर्फ डिफरेंट होगा क्योंकि यहाँ पे ब्रेक हो चुका है, यहाँ से लिंक तोड़ा है मैंने इस जगह से, ये बीच में एक समझे एक चेन थी, यहाँ से मैंने चेन तोड़ी है, ये दो चेन के साथ जुड़े हुए हैं अभी, ठीक है, लेकिन अगला पेज जो है वो चेन उसकी टूट गई। उसके बाद सेक्शन ब्रेक के अंदर कॉन्टिन्यूअस है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन मौजूद है, ठीक है, आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आप अभी करेंगे, मैं आपको करवाता हूँ। मैं यहाँ पे इसको कर रहा हूँ वन कॉलम जैसे पहले था, और इसके बाद मैं इसके कंट्रोल शिफ्ट एट दबाता हूँ, ठीक है। मैं चाह रहा हूँ कि पेज के ऊपर वाले हिस्से में एक कॉलम हो और पेज के नीचे वाले हिस्से में दो कॉलम हो या तीन कॉलम हो, यानी कि एक पेज को आप दो हिस्सों में डिवाइड कर रहे हैं, ऊपर वाला सेक्शन और नीचे वाला सेक्शन, यानी कि पेज डिफरेंट नहीं है, आप चाह रहे हैं कि ऊपर एक कॉलम लगाओ और नीचे दो कॉलम लगे। वो हम कैसे कर सकते हैं, पहले हम थोड़ा सा मजीद इस पे लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, एक पैराग्राफ चाहे इसमें से मिटा देते हैं जी।
अब यहाँ पे ब्रेक्स में चलते हैं। ब्रेक्स में हमने पहले पढ़ा है सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज, उसके बाद है सेक्शन ब्रेक कॉन्टिन्यूअस। कॉन्टिन्यूअस का मतलब वो ये होता है कि जो नया सेक्शन होगा वो इसी पेज से स्टार्ट होगा, ठीक है, नेक्स्ट पेज पे नहीं जाएंगे। आपने एक कॉलम में लिख लिया, काम कर लिया, अब आप यहाँ पे जाएं, कर्सर रखें अपना और यहाँ पे ब्रेक पे क्लिक करें और फिर आप कॉन्टिन्यूअस पे क्लिक कर दें। अब ये वाला हिस्सा अलग हो गया। अब नीचे आए और नीचे कुछ लिख लेते हैं और नीचे हम कर देते हैं टू कॉलम। अब देखें बेटा, एक चीज आपने नोट की, ऊपर सिर्फ एक कॉलम है और नीचे हमने कितने बना लिए, दो कॉलम है। हम नीचे आके अगर यहाँ से थ्री कॉलम भी कर देंगे तो नीचे तीन कॉलम हो जाएंगे, ऊपर वाले चेंज नहीं होंगे। हाँ, ऊपर कर्सर रख के जब हम टू कॉलम करेंगे तो सिर्फ ऊपर चेंज होंगे, नीचे चेंज नहीं होंगे। उसकी वजह यह है कि आपने इस पेज को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, बीच में से आपने इसको काट दिया, ऊपर वाले का नीचे वाले से लिंक कोई नहीं रहा, यानी कि आपने सेक्शंस में डिवाइड कर दिया दोनों को, बीच में जो चेन थी वो आपने तोड़ दी है, ठीक है। तो अखबार जो न्यूज़पेपर्स वगैरह हैं वो इस तरह लिखे जाते हैं, ऊपर तीन आपके कॉलम्स होते हैं, नीचे दो होते हैं, फिर एक होता है, ठीक है। हम ये फिलहाल जरा मैं इसके जो सेक्शन ब्रेक हमने लगाया हुआ है उसको रिमूव करते हैं। बेटा सेक्शन ब्रेक रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, सेक्शन ब्रेक को डिलीट करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले कंट्रोल शिफ्ट एट दबाते हैं, यानी कि कंट्रोल स्टेरिक यानी कि स्टार। उसके बाद जहां सेक्शन ब्रेक आपको दिखाई दे, यहाँ पे लगा हुआ दिखाई दे रहा है, आपने उधर अपना कर्सर रखना है और फिर डिलीट का बटन दबा देना है। तो ये देखें सेक्शन डिलीट हो जाएगा, सेक्शन ब्रेक डिलीट हो जाएगा। अब मैं वन कॉलम कर देता हूँ और कंट्रोल शिफ्ट एट दबाता हूँ, ठीक है। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे है बेटा लाइन नंबर्स। लाइन नंबर्स क्या होते हैं, लाइन नंबर्स पे चलते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि हर लाइन के साथ ऐसे लिखा हो one two three four five six line number, तो आप लाइन नंबर में चलें और यहाँ पे क्लिक करते हैं कॉन्टिन्यूस पे। कॉन्टिन्यूस पे क्लिक किया लाइन नंबर में, तो क्या हुआ, हर लाइन के साथ एक नंबर आ गया, one two three four five six seven eight. ठीक है, ये अक्सर ये है कि आप लाइंस अगर गिनना चाह रहे हैं तो आप इसको लगा दें, लाइन नंबर आ जाएंगे, ठीक है। खत्म करना चाह रहे हैं लाइन नंबर, लाइन नंबर में वापस जाएं और उसके बाद करते हैं नन, तो जितने लाइन नंबर्स लगे होंगे वो सारे खत्म हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद लाइन नंबर को मैं करता हूँ कॉन्टिन्यूस, ठीक है, कॉन्टिन्यूस कर दिया लाइन नंबर, तो लाइन नंबर लग गए। अब यहाँ पे मजीद ऑप्शन देखते हैं, एक है सप्रेस फॉर करंट पैराग्राफ, यानी कि जिस पैराग्राफ में मैंने कर्सर अपना रखा होगा, इस पैराग्राफ में मैंने कर्सर रखा है अपना, उसमें लाइन नंबर नहीं आएंगे, बाकी सब में आएंगे। तो इसमें आपने कर्सर रख के लाइन नंबर में जाना है और सप्रेस फॉर करंट पैराग्राफ कर देना। तो इस वाले पैराग्राफ में देखें लाइन नंबर नहीं आया, इस पैराग्राफ से लाइन नंबर खत्म हो गया। ये छह पे खत्म हुआ तो नीचे वाला सात से स्टार्ट हो गया, ठीक है। सप्रेस का मतलब ये होता है कि जिस पैराग्राफ में आपने अपना कर्सर रखा होता है उस पैराग्राफ से लाइन नंबर खत्म हो जाता है। लाइन नंबर में मजीद यहाँ पे लाइन नंबर के ऑप्शंस मौजूद हैं। लाइन नंबर ऑप्शंस में चलते हैं। लाइन नंबर ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। यहाँ पे लाइन नंबर इस पे क्लिक करते हैं। लाइन नंबर्स पे यहाँ पे जो नीचे लाइन नंबर आपको शो हो रहा है इस पे क्लिक किया। लाइन नंबर के अंदर यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स आ गया छोटा सा, इसमें लिखा हुआ है कि लाइन नंबर कहाँ से स्टार्ट हो, तो यहाँ पे वन से स्टार्ट हो रहा है। अगर मैं चाहता हूँ टेन से स्टार्ट हो लाइन नंबर, तो आप टेन से भी काउंटिंग स्टार्ट कर सकते हैं, टेन से भी काउंटिंग स्टार्ट हो सकती है। और ओके किया और यहाँ से किया ओके, तो आप देख रहे हैं कि पहली लाइन के साथ अब टेन आ गया, दूसरे के साथ अलेवन, फिर ट्वेल्व, फिर थर्टीन, फिर फोर्टीन। ठीक है, दोबारा वापस चलते हैं लाइन नंबर के ऑप्शन में। लाइन नंबर में जाएंगे, लाइन नंबर ऑप्शन में जाएंगे, इस पेज सेटअप से यहाँ पे नीचे लाइन नंबर है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद लाइन नंबर का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। अब स्टार्ट एट टेन मैंने किया और इसके बाद काउंट बाय मैं फाइव करता हूँ, यानी कि पाँच पाँच का वक्फा वो दे। दस के बाद पंद्रह आए, पंद्रह के बाद बीस, बीस के बाद पच्चीस, ठीक है। और इसके बाद करेंगे ओके और फिर किया ओके। आप देख रहे हैं ये टेन, फिर उसके बाद उसने कुछ लाइनें छोड़ दी, फिर उसके बाद पंद्रह, फिर कुछ लाइनें छोड़ दी, ठीक है। फिर इस तरह सोलह, एक पैराग्राफ को तो हमने सप्रेस किया हुआ है, उसमें लाइन नंबर जो है वो नहीं आएगा। अब मैंने सप्रेस को दोबारा चेंज किया, पहले के साथ टेन आ गया, फिर नीचे वाली लाइन छोड़ी गई, फिर पंद्रह आ गया, फिर बीस आ गया, यानी कि वो बीच बीच में से लाइन नंबर छोड़ रहा है। आपने उसको बताया है कि बीच बीच में से लाइन नंबर ना आए। अच्छा, यहाँ पे लाइन नंबर में और कुछ सेक्शन से रिलेटेड भी ऑप्शन मौजूद है, रीस्टार्ट ईच पेज और रीस्टार्ट ईच सेक्शन, ये दो ऑप्शन है, ये हम देख ही लेते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं लाइन नंबर नन कर देता हूँ, दो पेजेस बना लेते हैं। अब लाइन नंबर लगाता हूँ, लाइन नंबर में चलता हूँ और कंटिन्यूस करता हूँ, सारों के साथ लाइन नंबर आ गया, क्योंकि मैंने दस से स्टार्ट किया हुआ है, दस ग्यारह बारह तेरह, ये पचास पे खत्म हुई पहली और फिर फिफ्टी वन से स्टार्ट हो गई। अगर मैं यहाँ पे लाइन नंबर में चलता हूँ और रीस्टार्ट ईच पेज करता हूँ तो इसका ये मतलब है हर पेज पे लाइन नंबर दोबारा स्टार्ट हो। रीस्टार्ट ईच पेज पे मैंने चेक किया, टिक किया, तो आप देख रहे हैं ये दस से स्टार्ट होके फिफ्टी तक गई और नेक्स्ट पेज दोबारा दस से स्टार्ट हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पे अब दो सेक्शन ब्रेक कंटिन्यूस करके पेज के एक पेज के दो हिस्से कर देता हूँ ब्रेक्स में चल के, सेक्शन ब्रेक कंटिन्यूस, ठीक है, दो सेक्शन हो गए और नीचे कुछ लिख लेता हूँ। तो देखें आपने एक पेज पे दो सेक्शंस बना लिए हैं, ऊपर वाला एक ये सेक्शन है, ठीक है, बीच में ये ब्रेक लगा हुआ है और नीचे वाला ये सेक्शन है। अगर मैं लाइन नंबर में जाता हूँ और लाइन नंबर में करता हूँ रीस्टार्ट ईच सेक्शन, ये वाला सेक्शन जो है दस से लेकर सत्ताईस तक चला, उसके बाद फिर रीस्टार्ट हो गया अगले सेक्शन में, फिर दस आ गया, ये दस से लेकर सत्ताईस तक लाइन नंबर चली और उसके बाद फिर दस से लेकर सत्ताईस तक दोबारा गिनती स्टार्ट हो गई दस से। अच्छा, इसके बाद मैं इसको नन कर देता हूँ, लाइन नंबर खत्म हो जाएंगी, ठीक है। और नीचे वाले सेक्शन को भी लाइन नंबर नन कर दूंगा, नीचे वाले सेक्शन में भी लाइन नंबर खत्म हो जाएगी। सेक्शन ब्रेक कंटिन्यूस लगा हुआ है, यहाँ पे जाके डिलीट दबाऊंगा, सेक्शन ब्रेक कंटिन्यूस भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। एक ऑप्शन हमारे पास रह गई है, Hyphenation, ये देखते हैं ये क्या होती है। ठीक है, hyphenation क्या होती है। अच्छा बेटा, आपने अक्सर इंग्लिश में ये पढ़ा होगा कि अगर एक लफ्ज लाइन के एंड तक पूरा नहीं आया तो आप आगे उसके एक इस तरह से माइनस का साइन लगा देते हैं, ऐसे ही है, और फिर नीचे आधा लफ्ज फिर माइनस का साइन लगा के लिखते हैं। हमें सिखाया गया इंग्लिश में कि आधा लफ्ज ऊपर ऐसे ऑनलाइन लिखना है, मैंने ऑन ऐसे लिखा और I N E नीचे लिखा।
Yes sir.
ऑनलाइन था ओ एन एल लिख के माइनस यहाँ और I N E मैंने नीचे लिख दिया। अब ये हाइफनेशंस कहलाती हैं क्योंकि माइनस का जो साइन होता है ना वो हाइफन का साइन कहलाता है, जो माइनस का साइन है। ये ऑटोमेटिकली काम करते हैं, हम देखते हैं कैसे करते हैं। यहाँ पे कुछ चीजें लिख लेते हैं और मैंने सबको ना वो कर दिया, कंट्रोल जे दबा दिया, जस्टिफाई कर दिया। अच्छा, इसके बाद अब देखते हैं hyphenation में चलते हैं और ऑटोमेटिक पे क्लिक करते हैं। जहाँ पे अब इसको महसूस होगा हाइफन लगना चाहिए वो वहां पे ऑटोमेटिकली लग जाएगा। कहाँ लगाया इसने, देखें यहाँ पे लगा दिया हाइफन खुद ब खुद ही। डिजाइन था डी ई के साथ इसने माइनस लगा दिया और एस I G N नीचे लिख दिया। ठीक है, इसी तरह डॉक्यूमेंट डी ओ सी इसने ऊपर लगा दिया और U M E N T इसने नीचे लगा दिया। अच्छा बेटा, आगे हमारे पास पैराग्राफ का ग्रुप आ रहा है, उसमें आप देख रहे हैं इंडेंटेशन है, लेफ्ट इंडेंट राइट इंडेंट, ये हमने पढ़े हुए नहीं है, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट इंडेंट क्या होता है, ठीक है, पैराग्राफ देखें पूरा आगे चला जाता है, कंट्रोल एम इसकी शॉर्ट की होती है, ठीक है, और राइट इंडेंट हमारे पास ये होता है, राइट साइड से पैराग्राफ बढ़ जाता है। पैराग्राफ से पहले जीरो पॉइंट की स्पेसिंग होती है और पैराग्राफ के बाद एट पॉइंट की स्पेसिंग होती है। मेरा ख्याल है ये भी हम कर चुके हैं, आपको मैंने लिखवाया भी था कि हर पैराग्राफ के बाद एट पॉइंट की स्पेस आती है। ठीक है, आप इसको बढ़ा भी सकते हैं। देखिए पैराग्राफ के बाद स्पेस ज़्यादा हो रही है, पैराग्राफ के बाद स्पेस कम हो रही है, पैराग्राफ से पहले स्पेस ज़्यादा हो रही है, पैराग्राफ से पहले स्पेस कम हो रही है। ठीक है बेटा, ये वही ऑप्शन है जो हम पहले भी कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे अरेंज का ग्रुप आ रहा है कि आपकी शेप से रिलेटेड होते हैं। ये मेरा ख्याल है आपने शेप्स के अंदर और पिक्चर्स के अंदर ये सारी चीजें देखी हैं। Position, wrap text, bring forward, send backward, selection pane, align, group, rotate किए हैं ना शेप्स में और पिक्चर में कर ली है ना ये हमने,
Yes sir.
Yes sir.
तो इनको यहाँ पे, हाँ, तो यहाँ पे कवर करने की इनको जरूरत नहीं है, ये वही ऑप्शन रिपीट हो।
जी जी।